नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel में। दोस्तों, जब कभी किसी व्यक्ति का मंगल बिगड़ जाता है तो उसके अपने भाई या अपने पिता के साथ संबंध खराब हो जाते हैं। ऐसे व्यक्ति को भूमि भवन का सुख कभी नहीं मिलता। साथ ही साथ उस व्यक्ति को दुर्घटनाओं से भी खतरा होता है। रक्त संबंधी समस्याएँ व विकार उसके शरीर में उत्पन्न हो जाते हैं। ऐसे व्यक्तियों के जीवन में वैवाहिक सुख में कमी आती है। साथ ही ऐसे व्यक्तियों को क्रोध भी बहुत आता है। इसीलिए दोस्तों, हर कोई व्यक्ति चाहता है कि उसका मंगल हमेशा ही शांत रहे, उसके लिए हमेशा ही अनुकूल रहे, ताकि उसके जीवन में कभी भी उथल पुथल या फिर नुकसान वाली समस्या। दोस्तों, धन एक ऐसी चीज है जो जिसके, जिस व्यक्ति के पास भी होता है उसे हर जगह मान सम्मान की प्राप्ति होती है। जब किसी व्यक्ति के पास धन नहीं होता है तो ऐसे व्यक्ति के अपने लोग ही उसके अपने शत्रु बन जाते हैं और उसके साथ शत्रुओं जैसा व्यवहार करने लग जाते हैं। हर एक चीज पैसे से ही इस दुनिया में आती है, इसीलिए धन का होना बेहद आवश्यक है। समस्याएँ ना हो, वह व्यक्ति वह उसका परिवार सदा ही खुशियों से परिपूर्ण रहे। इसीलिए दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको बताने जा रहे हैं एक ऐसा उपाय जिसे करने से मंगल हमेशा ही आपके कंट्रोल में रहता है, आपके लिए हमेशा ही अनुकूल परिणाम देता है। दोस्तों, अगर अभी तक आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप पहले इसे सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि हम हर रोज लाते रहते हैं ऐसे ही जबरदस्त वीडियोज जिनसे आप अपने जीवन को सुखमय बना सकते हैं और जी सकते हैं एक सुखमय जीवन। तो अब मैं बात करूंगा आज की इस वीडियो के बारे में, किस प्रकार से आप एक छोटा सा उपाय करके अपने मंगल को अपने लिए प्रतिकूल से अनुकूल बना सकते हैं। दोस्तों, हर किसी व्यक्ति के घर में पूजा पाठ करने का स्थान यानी कि मंदिर तो होता ही है और प्रतिदिन वहां पर पूजा भी होती है और पूजा में बहुत से लोग दीपक जलाते हैं। वह यूं कहें कि अधिकांश लोग दीपक जलाते हैं और जलाना भी चाहिए, क्योंकि दीपक जलाने से ही पूजा पूर्ण मानी जाती है। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि दीपक के नीचे एक ऐसी वस्तु, ऐसी चीज है जिसे अगर आप रख देते हैं तो मंगल आपको हमेशा ही शुभ फल देता है। आपकी कुंडली में चाहे मंगल कितना भी खराब क्यों ना हो, लेकिन आपको वह शुभ फल ही देगा। दोस्तों, जिस किसी व्यक्ति के भी कुंडली में मंगल खराब हो या फिर जो कोई भी व्यक्ति खराब हो या ना हो, उसे अपने मंगल से शुभ फल चाहिए तो ऐसे व्यक्तियों को एक नियम अवश्य बना लेना चाहिए, क्योंकि मंगल का जुड़ाव सीधे रूप से हनुमान जी के साथ होता है। इसीलिए जब भी आपको मंगल की कृपा प्राप्त करनी हो तो आप हनुमान जी की पूजा अर्चना व हनुमान जी की सेवा करना शुरू कर दें।
दोस्तों, जो कोई व्यक्ति भी मंगल को मजबूत करना चाहता है, वे व्यक्ति एक बार हनुमान चालीसा का पाठ अवश्य करे। हो सके तो आप प्रतिदिन हनुमान चालीसा का पाठ अवश्य करें। इससे आपके सभी दोषों का तो विनाश होता ही है, साथ ही साथ हनुमान जी की कृपा दृष्टि हमेशा ही आप पर बनी रहती है। इसीलिए दोस्तों, आपसे हम अक्सर कहते हैं कि कमेंट बॉक्स में एक बार जय बजरंग बली अवश्य लिख दें, ताकि जाने अनजाने ही सही आप हनुमान जी का नाम लें और हनुमान जी की कृपा आपके ऊपर सदैव बनी रहे। दोस्तों, हनुमान जी एक ऐसे देवता हैं जो कि आपके भाग्य में ना भी लिखा हो तो भी आपको सब कुछ दे देते हैं। दोस्तों, अगर आप अपने जीवन में अत्यधिक कष्ट भोग रहे हैं या फिर आपकी जो भी मनोकामना है उसे आप शीघ्र पूर्ण कराना चाहते हैं तो आप हनुमान चालीसा के साथ साथ सुंदरकांड का पाठ अवश्य किया करें। अगर आपके पास समय नहीं है या फिर आप खुद उसका वाचन नहीं कर सकते हैं तो आप एक बार उसे सुना अवश्य करें। दोस्तों, अब आपको बताते हैं कि दीपक के नीचे आपको ऐसा क्या रखना है जिससे कि भगवान हनुमान जी की कृपा आपको मिलती है, साथ ही मंगल के भी शुभ फल आपको मिलने लगते हैं। दोस्तों दोस्तों लाल रंग की जो दाल होती है, जिसे मसूर की दाल भी कहते हैं, आपको एक मुट्ठी दाल, यानी कि आप चाहें तो बाजार में जाकर के पांच रुपए की दाल ले आए, जो कि लगभग एक मुट्ठी के आसपास ही होगी, लेकिन पांच का आंकड़ा बहुत ही शुभ होता है, इसलिए आप पांच रुपए की दाल जितनी भी आए वो ले आए और आप अपने घर में जहां पूजा करते हैं वहां पर उसे रख दें और उसके ऊपर एक दीपक रख करके देसी घी से जला दें और इस दीपक में एक कपूर की टिक्की भी अवश्य डाल दें। उसके बाद सुंदरकांड या फिर हनुमान चालीसा का पाठ करें। दोस्तों, अगर ऐसा आप नियमित रूप से करते हैं तो निसंदेह आपके जीवन में परिवर्तन होने लगेंगे। आपकी सभी मनोकामनाएं तो पूर्ण होंगी ही, समस्त दोषों का व संकटों का भी नाश खुद ही हो जाएगा। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में केवल इतना ही। कल फिर आपसे मुलाकात होगी एक और नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए दे में इजाजत, धन्यवाद। कमेंट बॉक्स में लिखना ना भूलें। जय बजरंगबली।